नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, composition means how you arrange things in the shots. Composition के कुछ रूल्स हैं जिनको फॉलो करके आप अपनी शॉर्ट फिल्म, यूट्यूब वीडियो या वेब वीडियोस को क्रिएटिव और प्रोफेशनल बना सकते हैं। But to be truly creative you should know how and when to break the rules. आज के इस वीडियो लेक्चर के लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं। रूल ऑफ थर्ड्स क्या है हम वो जानेंगे। 180 डिग्री रूल क्या होता है हम वो समझेंगे। 30 डिग्री रूल क्या होता है हम वो भी समझेंगे। इसके अलावा headroom, looking room, background, leading lines, balance and symmetry को भी हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं रूल ऑफ थर्ड्स के बारे में। ये नियम फ्रेम को 9 इक्वल रेक्टेंगल्स में बांटता है। इस नियम में मानसिक रूप से हम अपने फ्रेम को दो हॉरिजॉन्टल लाइंस और दो वर्टिकल लाइंस में विभाजित करते हैं। इसमें मेन सब्जेक्ट को सेंटर में रखने की बजाय किसी रेखा पर या फिर इंटरसेक्टिंग पॉइंट में रखा जाता है। इससे देखने वालों की नज़र आपकी फ्रेम पर अधिक आकर्षित होती है और अधिक देर तक ठहरती है। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिसमें रूल ऑफ थर्ड्स का यूज किया गया है। मजबूत और दमदार फ्रेम कंपोज करने के लिए रूल ऑफ थर्ड्स एक लोकप्रिय तरीका है, लेकिन याद रखिए रूल ऑफ थर्ड्स कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। अगर आपको इस रूल को ब्रेक करना है तो you can place your subject exactly in the middle of the frame. इसको सेंटर फ्रेम भी बोलते हैं। आपके सीन के according centre frame calmness, tension या फिर बैलेंस क्रिएट कर सकता है। जनरली न्यूज एंकर या अगर आपका सब्जेक्ट डायरेक्टली ऑडियंस से बात कर रहा है तब सेंटर फ्रेम का यूज हो सकता है।
अब बात करते हैं 180 डिग्री रूल के बारे में। ये रूल सबसे सिंपल है और सबसे कॉम्प्लिकेटेड भी, क्योंकि प्रोफेशनल फिल्म मेकर्स तक इसमें गलती कर जाते हैं। 180 डिग्री रूल एक इमेजिनरी एक्सेस सेट करता है दो कैरेक्टर्स के बीच में। इसमें शॉट्स इस प्रकार होना चाहिए जिससे दोनों कैरेक्टर्स एक दूसरे को देखकर बात कर रहे हैं या एक दूसरे के विपरीत खड़े हैं, ये स्पष्ट समझ आना चाहिए। सीन में जितने भी कैमरा उपयोग हो रहे हैं, वे इमेजिनरी लाइन जो 180 डिग्री पर बनाई हुई होती है के एक तरफ ही रहेंगे। यदि कैमरा दो कैरेक्टर्स को जोड़ने वाली इमेजिनरी लाइन से गुजरता है तो it can produce a disorienting and distracting effect on a viewer. इसे हम क्रॉसिंग द लाइन या फिर ब्रेकिंग द लाइन भी बोलते हैं। डायलॉग के अलावा 180 डिग्री रूल काफी इंपॉर्टेंट है अगर आपका कैरेक्टर या ऑब्जेक्ट आपके फ्रेम में मूव कर रहा हो। अगर आपका सब्जेक्ट फ्रेम में लेफ्ट टू राइट मूव कर रहा है और अगर आप कट करते हैं तो नेक्स्ट शॉट में भी उसे लेफ्ट टू राइट ही मूव करना होगा। अगर आप इमेजिनरी लाइन को जंप कर देंगे तो ऐसा लगेगा जैसे आपका सब्जेक्ट वापस वहीं जा रहा है जहां से वो आया है। दोस्तों, जब भी आप 180 डिग्री लाइन को ब्रेक करते हैं तो आप 180 डिग्री रूल को भी ब्रेक करते हैं। This signals the viewer that something is wrong. ये आपको काफी सोच समझकर और इंटेंशनली करना चाहिए। तो देखते हैं 180 डिग्री रूल को हम किस तरीके से बेंड कर सकते हैं। Neutral shot, this is a shot directly on top of the line. जब आप न्यूट्रल शॉट लेते हैं, आपकी इमेजिनरी लाइन रीसेट हो जाती है because there is no longer a side of the line. Camera movement, इसमें हम फिजिकली कैमरा को मूव करते हैं across the imaginary line during an uninterrupted shot within a scene. Cutaways, आप कट अवे शॉट का यूज करके भी इस रूल को ब्रेक कर सकते हैं। इससे आपकी 180 डिग्री लाइन रीसेट हो जाती है।
अब बात करते हैं 30 डिग्री रूल के बारे में। वैसे तो ये नियम फ़िल्म एडिटिंग का है, जिसमें कहा गया है कि एक ही सब्जेक्ट के दो लगातार शॉट के बीच के कैमरा एंगल में कम से कम 30 डिग्री का अंतर होना चाहिए। यदि कैमरा एंगल 30 डिग्री से कम होता है तो शॉट्स के बीच ट्रांजिशन एक जंप कट की तरह दिख सकता है, जो दर्शकों को कहानी से बाहर ले जा सकता है। इसलिए शूट करते हुए हमें ध्यान देना चाहिए कि हम हर एक शॉट के बाद अपने कैमरा को एटलीस्ट 30 डिग्री मूव करें। अब बात करते हैं हेडरूम के बारे में। हेडरूम सब्जेक्ट के सबसे ऊपरी भाग और फ्रेम के सबसे ऊपरी भाग के बीच की जगह को कहा जाता है। अगर आपका हेडरूम काफ़ी ज़्यादा है तो ऐसा लगता है जैसे आपका सब्जेक्ट डूब रहा हो। ये आपके सब्जेक्ट को काफ़ी छोटा दिखाता है। अधिकतर नोविस फ़िल्म मेकर या यूट्यूबर अपने शॉर्ट्स में ये गलती करते हैं। और अगर आपका हेडरूम इनसफिशिएंट है तो आपके सब्जेक्ट का सर कटा दिखता है, जो अच्छा नहीं दिखता। रूल ऑफ़ थर्ड को फॉलो करके आप अपने हेडरूम को भी सही रख सकते हैं। अगर आप इस रूल को ब्रेक करना चाहते हैं तो you can go for two main framing techniques. आप एक्सट्रीम क्लोजअप शॉट्स ले सकते हैं, या फिर अगर आपको अपने सब्जेक्ट को वीक या छोटा दिखाना है तो आप हेडरूम ज़्यादा छोड़ सकते हैं। Looking room, it refers to space in front of your subject. आपका सब्जेक्ट जिस दिशा में देख रहा होता है, उस दिशा में कुछ भाग लीडिंग रूम के रूप में छोड़ा जाता है। अगर आपका सब्जेक्ट मूव कर रहा है, चाहे वो कोई गाड़ी हो या फिर मूविंग पर्सन, आपको उसके आगे खाली स्पेस छोड़ना होता है। Not doing so will make it look like your subject is in danger of running into the edge of your frame. अगर आपको अपने सब्जेक्ट को अनबैलेंस्ड, लॉस्ट, ट्रैप्ड, रॉन्ग फुटेड और आइसोलेटेड दिखाना है तो आप इस रूल को ब्रेक कर सकते हैं। Background, Most of your shots will include background elements that are part of the location where you are shooting. Shoot करते हुए आपको ध्यान देना है कि फोकस सिर्फ मेन सब्जेक्ट पर ही हो, ना कि बैकग्राउंड पर। हमेशा शॉट को कंपोज करते हुए ये देखना जरूरी है कि बैकग्राउंड में कोई डिस्टर्बिंग एलिमेंट्स तो नहीं है। Also pay attention to where the subjects are placed in relation to the objects in the background. Leading lines, ये एक्चुअल या इमेजिनरी लाइंस होती हैं शॉट या फ्रेम में, जो आँखों को सीन के की एलिमेंट पर ले जाती है। इस टेक्निक का इस्तेमाल करके सिनेमेटोग्राफर दर्शकों का अटेंशन मेन कैरेक्टर्स में ले जाने के अलावा अपने कैरेक्टर को असेंशियल ऑब्जेक्ट्स, सिचुएशंस और सेकेंडरी सब्जेक्ट से कनेक्ट करने के लिए भी इस्तेमाल करता है। लीडिंग लाइंस कई फॉर्म में हो सकती हैं और अगर आप गौर करेंगे तो ऑलमोस्ट हर जगह आप लीडिंग लाइंस को ढूंढ सकते हैं, चाहे नेचर में या फिर रोजमर्रा की लाइफ में। जनरली पाँच तरीके की लीडिंग लाइंस फिल्म मेकिंग में या फोटोग्राफी में यूज होती है। वर्टिकल, पावर, डोमिनेंस और ग्रोथ को दिखाने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। हॉरिजॉन्टल, पीस, कामनेस, स्टेबिलिटी को दिखाने के लिए इन लाइंस का यूज किया जाता है। Diagonal, diagonal line suggest action and can add depth to your frame. Curve lines या एस कर्व, ये एलिगेंस, सेंसुअलिटी और बैलेंस दिखाने के काम में आता है। Rivers, streams, roads, paths, human body इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। कॉन्वर्जिंग, ये फ्लो और डेप्थ को ऐड करता है हमारे शॉट में। They also add a sense of distance और scale. Stairways, power lines and rail road tracks इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। जब भी आप आगे से कोई शूट करें तो look for potential leading lines. Balance and symmetry, balance and symmetry shot काफी इफेक्टिव हो सकता है। Balancing the left and right sides normally gives off a feeling of harmony और दूसरी ओर अनबैलेंस फ्रेम टेंशन क्रिएट करता है।
कभी-कभी रूल ऑफ थर्ड्स के अगेंस्ट जाके सिमेट्रिकल फ्रेमिंग को काफी इफेक्टिवली यूज किया जा सकता है। इसमें की ऑब्जेक्ट फ्रेम के एग्जैक्ट सेंटर में होता है। अगर किसी शॉट में सिमेट्री सही तरीके से यूज की जाए तो वो काफी पावरफुल होती है। They often reveal character traits and power dynamics. दोस्तों, ये जरूरी नहीं है बैलेंस हमेशा सिमेट्री हो, बैलेंस असिमेट्रिकल भी हो सकता है। इसको हम इनफॉर्मल बैलेंस भी बोलते हैं। असिमेट्रिकल बैलेंस अचीव करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। काफी फिल्म मेकर्स असिमेट्रिकल बैलेंस को प्रेफर करते हैं क्योंकि इसमें फ्रेमिंग थोड़ी कॉम्प्लेक्स होती है। दोस्तों, अगर परमिशन मिले तो हम सबको रूल्स ब्रेक करना अच्छा लगता है। ये रूल्स असेंशियल हैं, पर आप इन्हें ब्रेक कर सकते हैं। Remember, it's all about getting your message across. तो आज के इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। धन्यवाद।